तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही डिलीशियस सी और बहुत ही टेस्टी से आम के सब्ज़ी की रेसिपी। यकीन मानिए गाइस, अगर आप एक रोटी खाते होंगे ना तो इस सब्ज़ी के साथ में आप चार रोटियां खाएंगे। इतनी टेस्टी और इतनी डिलीशियस ये सब्ज़ी बनकर रेडी होती। सिर्फ घर के कुछ ही इंग्रेडिएंट्स से हम इतनी लाजवाब और इतनी टेस्टी सी डिश बनाकर रेडी कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि हम इसे एक साल तक स्टोर कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है हम इसके साथ में रोटी ही खाएं, हम इसे पराठे के साथ में इंजॉय कर सकते हैं, हम इसे समोसों के साथ में इंजॉय कर सकते हैं, हम इसे पकौड़ों के साथ में इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बनकर रेडी होती है। तो अस्सलाम वालेकुम जी, best cook with ahid में आपका स्वागत है। आपको अगर हमारी इसी तरीके की यूनिक रेसिपीज़ और यूनिक कंटेंट पसंद आते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फिर हम अपने किचन की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं कि इस यूनिक से सब्ज़ी के लिए हमें किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में टू से थ्री टेबल स्पून भरकर हम ऑयल लेंगे। ऑयल को थोड़ा गर्म होने देंगे और फिर हम क्या करेंगे, kacche aam लेंगे और इसे आगे पीछे से एक नाइफ़ से थोड़ा-थोड़ा कट दे देंगे। हमें ये बहुत देना ज़रूरी है क्योंकि हम इसी तरीके से मैंगो फ्राई करेंगे तो मैंगो उड़ने का या फिर उसमें ऑयल के छींटे उड़ने का डर होता है। तो हमें मैंगो को जो है यानी kacche aam को जो है, अ, इसे कट दे देना है। तो हम लगभग तीन मीडियम साइज़ के आ-, kacche aam लेंगे और इसे कट दे देंगे। अब इसमें हम क्या करेंगे, इसकी जो फ्लेम है अब इसे स्लो कर देंगे और इसे थोड़ा सा स्पैचुला से पलट देंगे। हमें जो स्पैचुला से पलटते रहना है सिर्फ दो से तीन मिनट तक हम इस तरीके से करेंगे। और फिर क्या करेंगे, हम इसे एक लीड झाँक देंगे और फिर इसे स्लो फ्लेम पर हम पकने देंगे। लेकिन पकने से पहले हमें इतना काम करना है कि दो से तीन मिनट तक स्पैचुला से पलटते रहना है ताकि जो है ये नीचे लग ना जाए या जल ना जाए। और अगर छोटे मीडियम साइज़ के एकदम छो-, जो छोटे आम होते हैं ना तो उसे झक कर रखने की ज़रूरत भी नहीं होती, ऐसे ही ये गल जाते हैं। लेकिन हम इसे बॉईल किस तरीके से करते हैं, हम उसी तरीके से बॉईल जैसा करना है। तो देखिए गाइस, यहाँ पर जो आम है तो इसका जो ऊपर का छिलका होता है वो पूरा ब्राउन हो चुका है, येलोइश हो चुका है। तो इस टाइम तक के हमें अच्छे तरीके से इसे स्लो फ्लेम पर पकाना है। अब हम एक नाइफ़ डालकर देखेंगे इस मैंगो में यानी आम में ये गल चुका है कि नहीं। अगर ये गल चुका है तो फिर हम क्या करेंगे, एक प्लेट लेंगे और उसमें बाहर निकाल लेंगे। और ये जो ऑयल है हम अपने कोई भी सब्ज़ी में यूज़ कर सकते हैं। ये ऑयल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, हमें बिल्कुल भी इसे वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये थोड़ा हमें ज़्यादा टाइम हो गया था इसलिए थोड़े से नीचे से जल चुके थे, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना, बस आपको ये जो ऊपर के ब्राउन हो जाए तो हाँ इस आम को निकालना है, ठंडा होने देना है, फिर इसके ऊपर के छिलके उतार लेना है। जैसे हम बैगन के भरते के लिए कैसे बैगन को सेकते हैं और ऊपर से छिलके उतारते हैं, बस उसी तरीके से। और बैगन को जो छिलके उतारने के लिए तो भी थोड़ी तकलीफ़ होती है, लेकिन इसके आम के छिलके उतारने को बिल्कुल भी परेशानी नहीं होती, सिर्फ इतना है कि ठंडा होने देना है। अब यहाँ पर हमने आम के छिलके उतार लिया और एक नाइफ़ से जो आम के अंदर का जो मगज़ होता है वो भी हमने निकाल लिया। तो ये कुछ गुठलियाँ हमारे पास में घर में भी एक्स्ट्रा पड़ी हुई तो अब वो भी डाल देंगे। अगर आपके पास में भी हो तो आप भी इस तरीके से गुठलियाँ जो कच्ची कैरी की होती है ना तो वो भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। 125 ग्राम हम जैगरी लेंगे। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो फिर हम इसी रेशियो से जो इंग्रेडिएंट्स का रेशियो वो बढ़ा सकते हैं। फिर वन टीस्पून कलौंजी लेंगे, आठ से दस लाल जो सूखी हुई मिर्च होती है ना, वो हम डालेंगे। बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अगर हमने एक साल तक इसे रख दिया ना तो ये सूखी लाल मिर्च का तो इतना गज़ब का टेस्ट आता है। तो आप बिल्कुल भी इसे स्किप ना करें और डालें। हाफ़ टी स्पून भर के इसमें ला, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, लगभग हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे इसमें हाफ़ टी स्पून, वन टी स्पून भर कर हम इसमें साबुत ज़ीरा डालेंगे। और फिर इसमें हम क्या करेंगे, हाफ़ टी स्पून भरकर हम हल्दी पाउडर डालेंगे। हमने हल्दी पाउडर आपको पहले बताया तो अब डालेंगे हम हल्दी पाउडर। और फिर हम क्या करेंगे, हाफ़ टी स्पून भरकर मेथी दाना डालेंगे। जो अचार में मेथी हम डालते हैं ना, वही वाला मेथी दाना डालेंगे। और इसे गैस पर रखेंगे। और गैस पर रखने रखने के बाद में इसमें टू टेबल स्पून से थ्री टेबल स्पून भरकर हम इसमें पानी डालेंगे। वरना हम आधा कप भी इसमें पानी डाल सकते हैं। और पानी डाल के हम पहले इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और जो गैस की फ्लेम है इसे स्लो रख रखेंगे और इसमें लगभग हाफ़ कप भर के ही हम पानी डालेंगे, क्योंकि हमने इसमें थोड़ा सा वाटर और भी डाला है। और फिर हम इसे क्या करेंगे, अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करना बहुत ज़रूरी है ताकि जो जो कच्ची कैरी है ना तो उसमें सारे स्पाइसेस अच्छे से मिल जाए। और अगर जो जैगरी है उसे अगर काट कर डालेंगे ना तो ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा इस सब्ज़ी को बनने में, लेकिन हमने काट कर नहीं डाला तो हमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगा। अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक यूज़ करेंगे और नमक यूज़ करने के बाद में फिर से हम इसे मिक्स करेंगे और इस पर लीड झाँक देंगे और स्लो फ्लेम पर हम पकने देंगे। स्लो फ्लेम पर सिर्फ 10 मिनट पकने देंगे। 10 मिनट के बाद में फिर हम इसे जो इसका ढक्कन है वो खोल कर देखेंगे। अब इस टाइम पर हम एक कप भर के, पूरा एक कप भर कर हम वाटर डालेंगे। तो लगभग हम अभी आधा डालेंगे और अच्छी तरीके से मिक्सिंग करेंगे। जितना अच्छा हम मिक्स करेंगे ना तो इतनी अच्छी जो इसकी ग्रेवी बनकर तैयार होंगी। और यकीन मानिए इसकी ग्रेवी से हम हर स्नैक्स इंजॉय कर सकते हैं, इतनी टेस्टी बनकर रेडी होती है। और कच्चे कैरी का स्वाद भी हमें बारह महीने यानी एक साल भर तक के हम ले सकते हैं। अगर इस तरीके की हमने ये आम की चटनी कह लीजिए या सब्ज़ी कह लीजिए आप बना कर रख देंगे तो हम क्या करेंगे, आप अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि इसमें जो गुड़ है यानी जैगरी है वो भी अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए और सारे स्पाइसेस भी अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। अब जो बचा हुआ जो वाटर है ना हम तो वो भी इसमें डाल देंगे ताकि ये लगभग एक कप वाटर हो जाए। और अगर आपको एक साल तक के इसमें मतलब कि इसे स्टोर करना है तो फिर हमें क्या वाटर है तो वो हमें एकदम कम यूज़ करना पड़ेगा, यानी टू से थ्री टेबल स्पून तक के वाटर यूज़ करना पड़ेगा और जो जैगरी है उसकी क्वांटिटी बढ़ाना पड़ेगा और जैगरी में ही इसे मेल्ट होने देना पड़ेगा। जैसे कि अभी इस टाइम पे इसका टेक्सचर है ना, पंद्रह मिनट के बाद में जो इस ग्रे चटनी का या आप कह लीजिए सब्ज़ी का टेक्सचर है ना, तो इस तरीके का हो जाए तो वो हमें अगर स्टोर करना है ना तो जो जैगरी है तो जैगरी में ही हमें इस टाइप का टेक्सचर लाना पड़ेगा, तब हम इसे एक साल तक स्टोर कर सकते। तो हम क्या करेंगे, इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। हमने इसे टोटल पंद्रह मिनट तक के पकाया। पंद्रह मिनट में जो जैगरी है वो भी अच्छी तरीके से मिक्स हो चुकी है और इसका जो वाटर कंटेंट है वो भी ख़त्म हो चुका है, यानी ये ग्रेवी में कन्वर्ट हो चुका है। तो लीजिए गाइस, बहुत ही अमेजिंग और डिलीशियस से जो मैंगो की सब्ज़ी है, यानी kacche aam ki sabji है, वो रेडी है। तो आई होप गाइस आपको ये यूनिक सी और ज़बरदस्त सी रेसिपी पसंद आई हो। अगर इसी तरीके की आपको कंटेंट, इसी तरीके की रेसिपीज़ एकदम यूनिक यूनिक और नई नई अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले हर अमेजिंग से वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो वॉच करने के शुक्रिया गाइस। तो चलिए फिर हम अपनी नेक्स्ट रेसिपी मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।